दोस्तों, आज की हमारी वीडियो गुआवा अमरूद प्लांट पर है। आज की वीडियो में आपको एक ऐसा फर्टिलाइज़र बताएंगे जिससे आपके अमरूद के प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी, अमरूद के फल का साइज़ बड़ा होगा और पौधे में कीड़े वगैरह नहीं लगेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है karamveer, आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel rooftop gardener karamveer। चलिए जानते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Rooftop gardener karamveer channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट गार्डनिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, ये हमारा Guavaplant अमरूद का पौधा है जिसे हमने एक प्लास्टिक के ड्राम में लगा रखा है, जो लगभग एक साल का हो गया है। काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है और रेगुलर फ्लावरिंग और फ्रूटिंग करता है। अमरूद एक परमानेंट प्लांट है जिसे फुल सनलाइट की ज़रूरत होती है। आप इसे ऐसी जगह रखें जहां पाँच से छः घंटे की सीधी सूरज की रोशनी आती हो। रेगुलर वाटरिंग करें, मिट्टी सूखने पर पानी डालें। इसकी सोइल मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए। परफेक्ट पोटिंग सोइल बनाने की वीडियो मैं पहले शेयर कर चुका हूं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए वीडियो के टॉपिक पर आते हैं, जिससे आपके अमरूद में कीड़े नहीं लगेंगे और फल का साइज़ बड़ा होगा। इसके लिए सबसे पहले आपको मिट्टी की हल्की गुड़ाई करनी है। मेन ब्रांच मुख्य शाखा के चारों तरफ मिट्टी की हल्की गुड़ाई करें, जैसा आप देख रहे हैं। हमने गमले की मिट्टी की हल्की गुड़ाई कर ली है। अब आपको इसमें कंपोस्ट ऐड करना है। ये वर्मी कंपोस्ट है, केचुआ खाद। आप काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक गमले के लिए लगभग 100 से 150 ग्राम कंपोस्ट काफ़ी रहेगा। मिट्टी में कंपोस्ट ऐड करें और अच्छे से इसे मिक्स करें, जैसा आप देख रहे हैं। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। अब आपको इसके लिए फर्टिलाइज़र बनाना है। सबसे पहले आप एक मिट्टी का मटका या बर्तन लें। अब इसमें ये सफ़ेद रंग वाला पाउडर डालें। दोस्तों, ये सफ़ेद रंग का पाउडर है चूना पाउडर। अब आपको इसमें पानी ऐड करना है। आपको लगभग 250 ग्राम चूना पाउडर लेना है और उसमें लगभग एक लीटर पानी मिक्स करना है। दोस्तों, ये वही चूना पाउडर है जो सफ़ेदी पेंटिंग में इस्तेमाल होता है। ये आपको किसी हार्डवेयर या पेंट की दुकान पर आसानी से मिल जाएगा। अब किसी लकड़ी की सहायता से पानी और चूना पाउडर को मिक्स करें और इसे लगभग 24 से 48 घंटों के लिए ऐसे ही छोड़ दें। मिलते हैं 24 घंटे बाद। नमस्कार दोस्तों, 24 घंटे बाद आपका स्वागत है। पानी और चूने के आपस में रिएक्शन की वजह से इसमें से गैस निकल चुकी है और इसकी गर्मी ख़त्म हो चुकी है। अब आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले आप इसे किसी लकड़ी की सहायता से मिक्स करें, जैसा आप देख रहे हैं। अब इसे किसी कंटेनर या बाल्टी में बाहर निकालें। अभी इस चूने के लिक्विड का इस्तेमाल इंसेक्टिसाइड के रूप में करेंगे। इसके लिए आपको एक पेंट ब्रश लेना है और अपने अमरूद प्लांट के तने को नीचे से पेंट करना है।
अमरूद प्लांट के तने को नीचे से करीब दो फीट तक पेंट करें, जैसा आप देख रहे हैं। ऐसा करने से आपके अमरूद प्लांट पर इंसेक्ट जैसे चींटियाँ, दीमक आदि आपके पौधे पर नहीं आएंगी और आपके अमरूद के फूलों और फलों पर बीमारियां नहीं पहुंचेगी। बहुत अच्छे से अपने अमरूद प्लांट के तने को नीचे से करीब दो फीट तक पेंट करें। ऐसा करने से आपके अमरूद प्लांट पर इंसेक्ट जैसे चींटियाँ, दीमक आदि आपके पौधे पर नहीं आएगी। ये तो हो गया इंसेक्टिसाइड, कीड़ों से रोकथाम का इलाज। अब फर्टिलाइज़र बनाते हैं जिससे आपके अमरूद का साइज़ बड़ा होगा। इसके लिए आपको इस चूने को, जिसे आपने 24 घंटे पानी में भिगोया था, अभी इसमें करीब 15 से 20 गुना पानी ऐड करेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। आपका फर्टिलाइज़र तैयार है, अभी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, चूना कैल्शियम का बहुत अच्छा स्रोत होता है, इससे आपके अमरूद के फलों का साइज़ बड़ा होगा। अब आप इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को अपने प्लांट की सॉइल में मिक्स करें, जैसा आप देख रहे हैं। एक गमले के लिए लगभग एक लीटर फर्टिलाइज़र काफ़ी रहेगा। इस फर्टिलाइज़र के इस्तेमाल से आपके अमरूद का साइज़ बड़ा होगा। दोस्तों, आपको इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल छः महीने में सिर्फ एक बार ही करना है। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.